क्या पंजाब कंगरेस का विवात खतम हो गया है मुख्य मंत्री कैप्तेन अमरिंदर सिंמח और प्रदेश नध्यक्ष नवजोज सिंग सिंग के बीच अब कोई विवात नहीं रहेगा पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टेन अमरिंदर सिंग ने शुकरवार को चंडिगर के पंजाब भवन में नवजो सिंग सिद्धू से मुलाकात की जिसमें क्रिकिटर से राज नेता को कॉंग्रेस की राज इकाई का प्रमुक निक्त करने के एक समारों से पहले दोनों नेताओं के भी संबंदों में गिरावट का संकेत दिया गया बैटक में अमरिंदर की उस काईकरव में उपसिती के बारे में अठकलों को समाप कर दिया जहां सिद्दु को अपचारिक रूप से कॉंग्रेस पार्टी की पंजाब एकाई के बागडोर स्वापी जाएगी अंदरूली कल्य में उलजे दोनों नेताओं के मिलने के कुछ देर बाद कॉंग्रेस से ता राहूल गांदी ने कहा पंजाब संकर सुलज गया है सिद्दु ने चंटिगण में प्रदेश कॉंग्रेस के अध्यक्ष का कारभार समाला और इस कायकरम में अमरेंदर सिंग भी शामिल हुए पंजाब कॉंग्रेस के प्रभारी हरी श्रावाद भी कायकरम में माजूद रहे अमरिंदर सिंग बनाम प्रदेश अध्यक्ष नवजों सिंग सिद्दू कैम्ब के बीच लंबे वक्ष से चले संगर्ष के बाद कारेभार समालने के लिए आयोजी समारों में दोनों नेता एक ही मंच पर बैठे निखे इससे पहले अमरिंदर सिंग ने कॉंगरेस के सभी विधायकों, सांसदों, वरिष नेताओं को चाय पार्टी पर बुलाया और इस चाय पार्टी में अमरिंदर सिंग और नवजों सिंग सिद्दू की मुलाकात और बात हुई सिद्दु को पंजाब की कमाल मिलने के बाद कैप्टेन अमरिंदर सिंग लगतार विरोध कर रहे थे कैप्टेन अमरिंदर सिंग के सलाकार ने दो दिन पहले ट्वीट किया था कि कैप्टेन अमरिंदर सिंग तब तक सिद्दु से नहीं मिलेंगे और उनसे इस बाबत बात की सूत्रों के मुताबिक प्रेंका गांदी ने कैप्टेन अमरिंदर सिंग से कहा कि उन्हें सिद्धू के पद ग्रहन समारों में जाना चाहिए क्योंकि वो मुख्य मंत्री हैं और उनका ना जाना बहुत गलत संदेश भेजेगा यही नहीं सूत्रों के मुताबिक प्रेंका गांदी ने कैप्टेन अमरिंदर सिंग को बताया कि खुद कॉंग्रेस अध्यक सोन्य गांदी भी इस मौके पर अपना संदेश भेज सकती है कायकरम से कायकरम से कॉंग्रेस भी जनता को दर्मियान विवाद का खटमा हो जाएगा और दोनों के भी चली आ रही तल्खी दूर हो जाएगी या आने वाले दिनों में या तल्खी किसी और रंग में दिखेगी Bureau Report, Public News